asia cup में Team India के निराशाजनक प्रदर्शन के बाद अब सेलेक्टर्स के लिए और कप्तान rohit sharma के लिए बड़ी चुनौती ये है कि वो T20 world cup के लिए एक अच्छा बैलेंस्ड स्क्वाड का चयन करें। और खबर ये सामने आ रही है कि 16 सितंबर को T20 world cup के लिए टीम का चयन हो सकता है, टीम का ऐलान हो सकता है। लेकिन बड़ी चुनौतियां जो सेलेक्टर्स के लिए हैं, जो कप्तान के लिए हैं, उस पर हम बात कर लेते हैं। सबसे बड़ी चुनौती तो यह है कि asia cup में जिस स्क्वाड का चयन हुआ था उसमें से किसको बाहर किया जाए, किसको अंदर किया जाए। इसके अलावा jasprit bumrah की फिटनेस, जो Team India के प्रीमियम पेसर हैं, सबसे तेज गेंदबाज हैं और साथ ही साथ आ, सबसे एक्सपीरियंस भी हैं इस स्क्वाड में। bhuvneshwar kumar को अगर छोड़ दे तो उनकी कमी asia cup में साफ खली थी। ऐसे में वो चोटिल हैं, जुलाई से ही बाहर चल रहे हैं Team India से और बैक इंजरी से वो परेशान हैं, लेकिन अभी तक उनको पूरी तरीके से फिट घोषित नहीं किया गया है। और ऐसे में राहुल द्रविड़ कोच ने जो कहा था कि हम देख रहे हैं और वो अभी भी पूरी तरीके से फिट घोषित नहीं हुआ है। एनसीए में एक बार फिर से वो जाएगा, सिलेक्शन से ठीक पहले एनसीए में jasprit bumrah जाएंगे और आ, उनका एक बार फिर से फिटनेस टेस्ट होगा। अगर वो फिट घोषित हो जाते हैं तो उनका फिर चयन हो जाएगा, नहीं होते हैं तो बहुत दिक्कत Team India के लिए बढ़ जाएगी। इसके अलावा तीन ऐसे खिलाड़ी जिनको ये माना जा रहा है कि इस सिलेक्शन में जो बाहर हो जाएंगे वो हैं avesh khan, क्योंकि उनका प्रदर्शन बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक रहा है। जो asia cup खेले थे लेकिन T20 world cup शायद ही वो खेल पाएंगे, जब भी उनको मौका मिला उसको भुना नहीं पाए। इसके अलावा रविचंद्रन अश्विन दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में पेसर्स की ज़्यादा भूमिका होती है, स्पिनर्स की कम होती है। ऐसे में Team India वहां पर आ, चार पेसर और एक स्पिनर के साथ उतर सकती है। ऐसे में रवि बिश्नोई और साथ ही साथ यूजी चहल का चयन हो सकता है, रविचंद्रन अश्विन का शायद पत्ता कट जाएगा। और तीसरा नाम हम कह सकते हैं कि इस लिस्ट में हो सकता है किसी एक खिलाड़ी का, जिसमें से दीपक हुडा हैं, dinesh karthik हैं या फिर kl rahul हैं। हालांकि kl rahul ने आखिर में अपनी जगह जरूर पक्की कर ली, जो पचासा उन्होंने जड़ा अफगानिस्तान के खिलाफ, कुछ इकतालीस गेंदों पर बासठ रन जड़ दिए, इस वजह से उनके ऊपर खतरा कम मंडरा रहा है। लेकिन ये जो स्क्वाड asia cup खेला था उसमें से दीपक हुडा के ऊपर भी खतरा है, साथ ही साथ dinesh karthik के ऊपर भी खतरा है कि आप एक साथ सबको तो नहीं ले जा सकते, आपको कुछ खिलाड़ियों को इंक्लूड करना है तो कुछ को एक्सक्लूड भी करना पड़ेगा, तो फिर इन पर खतरा एक तरीके से मंडरा रहा है। अब ऐसे में तीन खिलाड़ी जो एकदम तय माने जा रहे हैं, जिन्होंने asia cup से अपनी टिकट पक्की कर ली है, वो हैं virat kohli, जिन्होंने शानदार शतक जड़ा, तीन साल के बाद 1020 दिनों के बाद अपना अंतर्राष्ट्रीय शतक जड़ा और एक तरीके से बता दिया है किंग कोहली is back. तो किंग कोहली Team India के सबसे बड़े बल्लेबाज रहेंगे, जिनके इर्द गिर्द ही Team India की बल्लेबाजी की धुरी घूमेगी। तो virat kohli ने अपनी जगह पक्की कर ली। इसके अलावा kl rahul ने भी आखिरी जो अफगानिस्तान के खिलाफ पचासा जड़ा है उससे अपनी जगह पक्की कर ली। और उसके अलावा bhuvneshwar kumar, वो इन एंड आउट चल रहे थे और उनके प्रदर्शन को लेकर बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे थे। लेकिन इस एशिया कप में जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ पहले मैच में चार विकेट लिए, उसके बाद अफगानिस्तान के खिलाफ बॉल को भयानक तरीके से स्विंग किया और चार रनों पर पांच विकेट ले लिए, इस वजह से उन्होंने भी इस प्रदर्शन की बदौलत अपनी जगह पक्की कर ली है। तो ये कुछ नाम हैं जिनके इर्द गिर्द ही पूरा सिलेक्शन रहेगा, लेकिन कैसे पूरा पंद्रह का स्क्वाड चयनित किया जाता है, तीन किसको स्टैंड बाई पर रखा जाता है, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। ऐसे में आप बताइए, आप किसे चाहते हैं कि टीम में शामिल किया जाए, किसका चयन हो और किसको एक्सक्लूड किया जाए, जो एशिया कप में खेला था उस उस बॉक्स में से, उस पंद्रह में से किसको बाहर कर दिया जाए। आप अपनी राय कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।